हम हेलो हेलो बतो सब लोग ठीख है नहीं आज मैं आप लोगों को जो पहले पीछे जो वीडियो बश्रzym बना है आज चौटषा दिन है ऐसे नहीं जमता जहारे हैं इसमें जीम이 से इनाटे हैं कि फूली से ए category जितने problem है सबको हम लोग one by one देखेंगे और आभी हम लोग देख रहे हैं इसमें भी हमलों का Poole का कुषिन होता है तो इसमें strings का जो length होता है वो constant होता है इसी बात को हम लोग one by one देखते हैं involve corn की एक arrangement दिखाई गया है कि एक यहां box अधाय। और यह पूली जो है पूली से अटेश्ट है और यह नीचि आ रहा है नीचि भी पूली लगा हुआ है यह पूली पर लगा हुआ है और यह एक दूसरे यहां पर एक टेबल है, यहां भी एक पूली सेम लगा हुआ है, और इसको इसे करते हैं, यह भी पूली पर लगा हुआ है, यह पूली जो है एक टेबल से लगा हुआ है, इसी टेबल पर एक और बाक्स यहां पर है, ठीक है, और इसे एक बाक्स नीचे की और लगा हुआ है, इसका म मास M1 माल लेते हैं इसका मास M2 दिया हुआ है इसका मास M3 दिया होग milk अब हम हमें fine करना acceleration acceleration find out करना में माल ढूंग इसका acceleration A1 है यह बड़ी नीचे क्यों जा रहा है इसका नाम M2 करता हैरे हम से नीचे की इसको हमें कैसे करेंगे तो नियाम हम पहले बताये हुए आप लोगों को कि सबसे पहले देखेंगे कि कि इसमें देखें एक रसी यहां है यह एक रसी हो गया दूसरा रसी यहां है तो जितनी रसी होती है उतना टेंशन होता है ठीक है तो हम कर लेंगे कुश्चन है कि फैंट दे इस पॉस्चन है फांड दे रीलेशन इससे चुटीन इसे रेशन बीट्वीन एवन एटी में एड एटीड इसक्ट करना है कि एक आइसेलरेशन और भी के एसेलरेशन और यहें में दिशंट क्या है तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे हम M1 के बारे में सुचना यह है कि देखते हैं कि इस पूली के इस point से और यहां से यहां के बीच का distance कितना है यह distance x1 है ठीक है यहां तक x1 है दूशरा इसी तरह से यहां से इस पॉइंट से और इस पॉइंट के 20 का दूरी जो है एकस टू है यह डिस्टेंस एकस टू है फिर हम देखते हैं कि यह टेबूल परलेल दिया हुआ है तो यहां से जो डिस्टेंस होगा यहां से यह distance माल लेजिए x3 है तो यहां से भी यहां तक x3 है इसके सामने सामने तक तो यहां से भी यह distance कितना हो जाएगा x3 ही हो जाएगा इसके और इसके 20 के distance x3 ही हो जाएगा ठीक है और देखते हैं कि जितना फूली का acceleration होगा उतना ही इस a3 का acceleration होगा कि यानि M3 बडी दी Ch overlay इस्जेलरेशन उतना ही और सब्सक्राइब है कि अ कि और इन सम्दूरे मेरा फोली है spear हैं तो सब से पहले हम देखेंगे स्टेबलिस करेंगे हैं तो रिक्राइचन में क्या चीजँ देख रहा है कि यह distance इधर घट रहा है तो यहां हो जाएगा minus X1 और यह हो जाएगा minus X2 plus X3 इधर है X3 इधर है तो 2X3 यहां से यह distance एक हम जो रहंगे यहां से 11 माल लेते हैं यहां से distance L2 माल लेते हैं ये L2 हो गया है ये L1 हो गया है और यहां से यह जो बच गया यह मेरा L3 में हो गया है तो हम क्या जानते हैं कि हम इसमें जोर देंगे L1 जोर L2 जोर L3 that's equal to constant इतना तो कर दिये constant बना लिया गया अब क्या करना है यह displacement है तो हम क्या करेंगे इसका हम डिफ्रेंसियेट करेंगे तो मेरा वेलोसिटी निकल जाएगा तो वेलोसिटी वजाएगा इसका वजाएगा और यह सब constant है तो 0 हो गया यह भी constant है तो कितना हो गया जीरो हो गया यानि कहने का मतलम मेरा हो गया कि यह dx तो यह हो गया minus V1 minus V2 plus 2 V3 is equal to 0 यानि 2 V3 is equal to V1 जोर V2 यह acceleration जब हम कहेंगे तो 2 A3 is equal to A1 जोर A2 तो A3 is equal to कितना हो जाएगा A3 is equal to जो हुआ उसका भैलू हो जाएगा A3 is equal to A1 plus A2 by 2 this is the relation तो इस तरह से हम relation establish कर लेंगे और इसके बाद अगर यह पूछेगा कि अब इसका value मालो M1 का value दिया हुआ है M2 का value दिया हुआ है M3 का value दिया हुआ है तो valuation आप देखेंगे वरी नीचे की और जा रही है में इसमें टेंसन अन्डियू की इसमें टेंसन क्या होगाँ है इसलिए टेंशन क्या होगा थुक्त फुला ऑगर दूसरी टेंश्य टेंशन क्या होगा सब में DEACY ऊतना टेंशन क्या है तर भरगल हम लोग निकालेंगे तो सबसे पहले हम बताए कि a1 a2 a3 में रिलेशन क्या है अब इसी तरह से यह कैंड दूसरा कोशन है यह पहला हो गया पहला टाइप का कोश्चन हो गया इस तरह से तो तो तीसरा कोश्चन है एक ठोड़ निकालते हैं तीसरे कोश्चन के लिए है दूसरा कोश्चन देखते हैं इसमें देख रहे हैं कि एक सीलिंग है सीलिंग से एक पूली बंदा हुआ है पूली से एक अबजेक्ट लगा हुआ है इसका नाम M1 करते हैं और यह नीचे की और आगया एक दूसरे पूली से टैस्ट है यह बड़ी इस पर लग रहा है दूसरा इस पर लग रहा है कि यह का नाम है M2 इसका नाम है M3 हमें रिलेशन एस्टेब्लिश करना है इसका इसलेरेशन एटू माल लिए इसका इसलेरेशन एटू माल लिए तो हम इसमें क्या देखते हैं इस पूली का जो Acceleration होगा वाई Acceleration किसका होगा M1 का Poolie P2 जो होगा तो हम लोग कैसे बनाएंगे तो सबसे पहले हम लोग तो Relation Establish करेंगे A1, A2 और A3 में A1, A2 और A3 का हम लोग Relation Find Out करेंगे तो कैसे Relation करेंगे जी तो सबसे पहले देखेंगे कि मेनली रिलेशन हमको establish करना है मन का तो हम लोग क्या देखते हैं कि acceleration of P2 is equal to acceleration of M1 तो सबसे पहले हम देखेंगे इसमें देखते हैं कैसे तो यह इस जगह से हम लोग देखेंगे कि सबसे पहले यहां से फूली का हम दिस्टेंस कर लें फूली का दिस्टेंस हम दिया फूली के डिस्टेंस हो गया अब इस बडी का नाम यहां से हम कर लेते हैं इसका distance x2 कर दिया ठीक है अब फिर यहां से इसका distance x3 कर दिया कि तिन डिस्टेंस आ गया तिनों जगह से तो हमें इस ट्रींग के लिए यहां पर टी टेंशन अगर हम दे रहे हैं इसमें टेंशन टी लगा होगा है तो सबसे पहले देखना है कि इसका पॉइंट से कि यहां तक का इष बड़ी के की इसका कितना distance हो यहां से इस जगह का distance कितना हो तो यहां से टोटल यहां तक एक年 nämering है और यहां से यहां तक है xp2 तो यह distance कितना हो जाएगा इस distance का भालू हो जाएगा x2- xp2 यह distance इस रस्षी का distance इस string का distance हो गया x2- xp2 अब हमको यहां से इस point का distance निकलना है तो यहां से यहां तक का distance तो दिया हुआ है उपर से लेकर के इस नीचे तक का यहां तक दिया हुआ है यानि x3 में से अगर हम xp2 घटा देते हैं तो यह मेरा distance आ जाएगा यानि x3- xp2 यह distance हो गया मेरा यहां से यहां तक ठीक है अब हमारा यह जो एक बाइलू constant यहां से होगा माली इसका बाइल वन है तो इस string का length क्या होता है constant होता है इस string का length क्या है constant है तो कैसे लिखेंगे पर लिखेंगे कि सिंज है दी असलेरेशन आफ एम एम एंसे दी एसे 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 लिएशन आफ एम एम एज एगल तो इस एकल तो एसे लिएशन आफ पीटू पीटू का जो एसेलरेशन होगा वही एसेलरेशन किसका हो जाएगा एम ओन का यानि एवन इस इकूल टू एपीटू एवन जो होगा वह किसके बराबर हो जाएगा एपीटू क्योंकि जितने के एसेलरेशन से नीचे आएगा उतना ही के लिए से क्या जाएगा उपर की और जाएगा समझ रहा है ना चले यह पहली बात हो गई अब इस दूसरे स्ट्रिंग के बारें बात करेंगा दूसरा स्ट्रिंग देख रहे हैं कि यह पॉइंट से ले तो सेकेंड स्ट्रिंग में क्या देखते हैं जी तो यह डिस्टेंस मेरा हो गया एकस टू माइनस एकस पीटू ठीक है पलास अब यह यहां से यहां तक का डिस्टेंस देखेंगे एकस थी माइनस एकस पीटू और यहां से यहां तक का डिस्टेंस यह देखेंगे पलास L1, that's equal to constant, यह है, distance में पता चल गया, इसका differentiation करेंगे तो velocity हो जाएगा, यानि पहले इसको bracket को तोर दीजिया, x2 minus xp2 plus x3 minus xp2 पलास L1, that's equal to constant, अब देखेंगे, xp2, xp2 हो गया, यानि x2 plus x3 minus 2 xp2 plus L1, that's equal to constant, अब क्या करेंगे, यह तो निकल गया, आप इसके बाद, इसका differentiation करेंगे, differentiation करेंगे, तो velocity निकल जाएगा, तो हम velocity कैसे निकल है, dx2 हो गया, by dt, plus dx3 हो गया, by dt, minus 2 बाहर आगया, dxp2 by dt, plus DL1 by dt, that's equal to 0, अब आप देखते हैं, कि इसको हम क्या लिख देंगे, इसको हम लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, हम v2, इसको लिख सकते हैं, v3, इसको लिख सकते हैं, minus 2 v3, यह तो गया, 0, that's equal to 0, यानि हमने देखा क्या, हमने देखा, कि 2 v3 is equal to v1, v2, पलस v3, अच्छा, यह b3 नहीं है, यहां हो गया, vp2, यह हो गया, 2 vp2, या vp3 is equal to v2, नहीं, यह उल्टा लिख सकते हैं, यहां हो गया, 2 vp2 is equal to v2, पलस v3, 2 vp2 is equal to v2, पलस v3, तो vp2 मने मतलब, velocity of second pulley हो गया, तो acceleration भी है, इसका भी, m1 का भी acceleration क्या हो जाएगा, vp, यहां पर लिख देंगे, v1 हो जाएगा, v1 is equal to v2, पलस v3, इसके बाद acceleration हो जाएगा, 2 a1 is equal to a2, पलस a3, तो इस तरह से यह मेरा relation हो गया, तो, यहां पर हो गया, 2 a1 is equal to a2, पलस a3, यही मेरा relation हो गया, अब अगर कोई पूछ रहा है, question में है कि find the acceleration of m1, m1 का हमें acceleration निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, पहला तो यह मेरा हो गया, 2 a1 is equal to a2, पलस a3 दिया हो है, अब करेंगे, find the acceleration of the a1, a1 का acceleration कितना होगा, इसको evaluate करना है, relation establish करना है, तो इतना तो सबसे पले relation निकाल लिए, 2 a1 is equal to a2, पलस a3, हमें इसका tension भी दिया होगा है, नहीं, अब इसका हम solution बनाएंगे, एक तो तो relation हमारा आगया, पाला equation, इसको हमनों मान सकते हैं कि यह मेरा first equation है, now, अब हमें देखना क्या है, कि यह बड़ी m1 जो है, उपर क्यों जा रहा है, m2 जो है, नीचे क्यों रहा है, m3 भी क्या है, नीचे क्यों रहा है, हमारा relation इतना आया हुआ है, 2 a1 is equal to a2, पलस a3 आया हुआ है, now, अब हमें फ्रीवर्डी डाइग्राम बना करके, और हमें निकालना है एसेलरेशन, चलिए, तो सबसे पहले हमारा आगया एसेलरेशन है, यहां पर relation है, 2 a1 is equal to a2 पलस a3, यह मेरा first equation आया हुआ है, now, that one is first equation, अब फ्रीवर्डी डाइग्राम के बारे में सोचेंगे, चुकि एसेलरेशन अब यह का हमें मास के रिस्पेक्ट में, सब m1, m2, m3 और ग्रेविटेशनल इसलेरेशन जी के रिस्पेक्ट में, हमें इसका भैलो निकालना है, तो इसका भैलो कैसे निकालेंगे, इसको one by one करके देखते हैं, तो सबसे पहले हम फ्रीवर्डी डाइग्राम बढ़ाएंगे, तो फ्रीवर्डी डाइग्राम प्लस m1 बढ़ाएंगे, तो m1 चुकि ऊपर की और जा रहा है, तो सबसे पहले हम देखते हैं, कि फ्री बढ़्डी डाइग्राम प्लम पूली के पहले बात, पूली का कर लेते हैं, पूली में देखा गया है इस तरह से ये पीटू है, इसे इसमें देखा गया कि दो एस्ट्रिंग नीचे की और है, इसका टेंशन तील माना गया है इसका भी टेंशन टीमान दें और उपर की और मेरा ती वन है ऊपर की और मेरा ती बन है तो तीवनिस कल टू हो गया ठूटी इसमें क्या चीज़ देखे की टीवन इसकल टू ते मेरा तीसरा दूसरा एक्वेशन ते बूप है अब यह तो पहला एफ बीदी हो गया कि फ्रीवर्डी डाइग्राम इस तरह हो अब पूली के लिए या पी के लिए अब लिखेंगे एफ बीडी कि फार एमोवन के बारे में सोची है तो एवन के बारे में क्या सुच रहे हैं एक बॉक्स बना हुआ है यह मैंना हमेट्व नीचे फोर्स लग गया मोवन जी उपर लग गया 2T तो टी इसकी ती-वन इसका वर जाएगा 2T minus M1G is called to M1A, यहां मेरा equation हो गया, तीसरा, थार्ड equation हो गया, ठीक है, अब कौन सा अब फिरिवरी रे ग्राम, अब लिखेंगे FBD for M2, M2 के बारे में देखी, M2 के बारे में क्या देखना है जी, तो एक box बना हुआ है, M2 लिखा हुआ है, नीचे की और M2G हो जाएगा, उपर की और कितना हो जाएगा, T हो जाएगा, बड़ी किदर जा रहा है नीचे की और जा रहा है ये टू से बिचारा नीचे जा रहा है अब इसका equation कितना होगा इसका equation हो जाएगा M2G minus T is equal to M2A2 ये मेरा चौथा equation हो गया फोर्थ ये मेरा फोर्थ equation हो गया ठीक है अब M3 के बाद हैं बात कर लें M3 का value कितना होगा जी FBD for M3 लिख देंगे FBD for M3 लिख देंगे FBD for M3 में क्या देखते हैं तो इसमें देखते हैं कि ये box बना हुआ है जिसका नाम M3 है नीचे की और फोर्ष लग गया M3 जी ऊपर की लग गया T बड़ी जा रहा है नीचे ये 3 से इसके लिए equation कितना हो गया इसके लिए equation हो जाएगा मेरा M3 G minus T is equal to M3 A3 यही मेरा equation हो गया यह equation हो गया पच्छवा नंबर यह पांच नंबर equation हो गया चलिए अब हमें equation मिल गया एक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर और पांच नंबर इसी पांचो equation से हमें A1 का भैलो निकालना है in respect of M1, M2, M3, A2, A3 के respect में हमें भैलो निकालना है तो इस सब को लिख लिजिए जब आप लिखेंगे इसको रोक रोक कर विडियो रोक रोक कर अपना नोट कर लेगते जाएगा इसको ततकाल में हम मिटा लेते हैं और सब equation को एक साथ relation establish करने की कोशिश करते हैं चलिए तो हम देख रहे हैं क्या कि इसको मिटा है इसको सब पहले जो भी equation है सब एक सेड में लिखते हैं evaluation करना है हमको पहला relation तो यही है 2 A1 A1 is equal to A2 plus A3 यहां दिया हुआ है तीशरा दूशरा यहां दिया हुआ है यह सब जो अलग-अलग है इसको हम लोग एक जगा कर लें तो एक जगा करने में पहला equation यह है दूसरा यह है तूटी माइनस M1 G is equal to M1 A है यह तीशरा equation है फिर हमारा है M2 G माइनस T is equal to M2 A2 है और तीशरा है M3 G माइनस T is equal to M3 A3 है ठीक है अब इधर वाला मिटा दीजिए अब हम लोग solve करेंगे relation establish करेंगे तो इन तीनों equation को हम लोग solve करेंगे तो कैसे solve करेंगे जी इसको solve करने का तरीका और एक आना चाहिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि equation 3rd से यह equation मेरा 4th है equation 5 है इसमें हम देख रहे हैं क्या कि हमें सब में T है तो T का value निकाल देंगे सबसे पहले किसका value निकालेंगे T से लिखेंगे from equation 3rd फ्राम एक्वेशन नमबर 3rd वी गेट T is equal to कितना हो जाएगा T is equal to G तो T is equal to हो जाएगा M1A पलास M1G बटा 2 यह बात हो गया इसको हम लोग छठा मान ले चलिए कि अब यहां देखते हैं कि हम हमें M2 और M3 दिया हुआ है यहां A2 और A3 है तो हम equation 4th और 5th से हम लोग जोड देंगे इसको तो हमारा निकल जाएगा यानि एडिंग इक्वेशन फॉर्स्ट है फॉर्थ हैंड फिफ्थ एडिंग इक्वेशन फॉर एंड फिफ्थ फॉर और फिफ्थ को जोरेंगे कितना हो जाएगा जी एटू इसकल तो एटू पलस एथिरी जोर रहें एटू इसमें से निकाल देंगे यह एमटू चला जाएगा नीचे तो कैसे जोरेंगे तो जोर दीजिए यहां हो जाएगा एमटू जी माइनस टी बाटा एमटू जोर एमटू जी माइनस टी बाटा एमटू यह होगा यह तो समझ में आ गया है एमटू जी माइनस टी बाइटू इसके लिए एमटू जी माइनस टी बाटा एमटू चलिए इसके बाद क्या होगा यहां पर एटू पलस एथरी इसकल टू टू एवन लिखा हुआ है तो यहां लिख देंगे टू एवन टू एवन हो गया अब इसका लसी अम निकाल देंगे लसी निकालने हम लोंको आता है आता है ना यहां हो गया एमटू यहां हो गया म3 अब एमटू से बाग कर जाएगा तो यहां हो जाएगा एमटू एमटू एम थी जी कि माइनस यहां पर भैव्लू हमेंidad लिखना है M3 हो गया और T का भैलू हमें लाना है equation first से तो T का जगह पर कितना लिखनेंगे M1A plus M1G by 2 क्या हो गया पलस अब इसमें M3 कर जाएगा तो M2 आ जाएगा तो यहां हो जाएगा M2G M2 into M3G minus यहां हो जाएगा M2 bracket में T का भैलू रिपने है तो यह हो जाएगा M1 A1 M1 A1 है M1 A1 है M1 A1 plus M2 G सब का बटा नहीं इस सब का बटा क्या हो जाएगा यह टोटल का बटा है टू टोटल का बटा टू ठीक है इतना हो गया तो अब इसको और भी expand करते जाएंगे और expand करेंगे तो क्या क्या मिलेगा जी है कि अब हमें मिलने वाला है उपर वाला मिटा देते हैं रोक रोक कर आप लोग कर लेंगे कैसे स्वल्व करेंगे सो पता है अब सब रिलेशन हम लोग फटा फट लिखते जाएंगे यहां तक लिख लिए आगे देखते हैं यहां पर लिखो गया 2A1 कितना हो गया 2A1 लिख दिया अब इसको तोरेंगे तोरने से क्या जाएगा M2 M3 Z minus अब इंटू यहां होगा M1 M3 A1 यहां हो जाएगा माइनस M3 M1 A1 माइनस M1 M3 M1 M3 और M1 M3 हो गया इसको इसे करेंगे बटा का जूर है अच्छा इस सब का बटा टू है तो यहां पर हो गया इसको यहां पर ब्रैकेट में रहने ही दिजिए तो यहां पर प्लस हो गया और यहां M1 M3 M1 M3 G आई सब का बटा है टू है सब का बटा टू यहां पर है यह बंद हो गया पालस अब यह हो गया M3 म2 G M3 G मैनस ब्रैकट में M1, M2, A1 plus M1, M2, G, सबका बाटा 2 और यहां पर भी, यहां पर भी, into 1 by M1, M2, M3 M2, M3 यहां जो है, so अब चलिए, अब आगे, दिखते हैं, यहां पर हो गया, 2A1 is equal to अब 2 से multiply हो जाएगा यहां, LCM हो गया, यहां पर LCM तो हो गया, 2 सब के लिए 2 एक बार कर देते हैं, तो यह हो गया तुमको यह हो गया, 2, M2, M3, G और यहां पर माइनस हो जाएगा, M1, M3, A1, फिर यह माइनस हो जाएगा, M1, M3, G जोर, यहां पर भी हो जाएगा, 2, M2, M3, G minus, इसको आगे बराते जाएगे, minus हो जाएगा, M1, M2, A1, minus M1, M2, G, ठीक है, और यहां पर हो जाएगा, M2, M3 M3, this is the, now 2, A1 is called, 2, M2, M3, G यहां है, 2, M2, M3, G यहां है, क्या हो गया, 4, M2, M3, G, यहां देखो, यहां पर कैसे कैसे लिख देजी, M1, M3 है, देख लो यहां पर, M1, M3 है, कैसे दूबन लिखा गया था, चलिए यहां पर हो गया, M1, M3, A1, minus M1, M3, G, M1, M3, G, पलस, फिर यहां पर आगया, माइनस, M1, M2, A1, minus M1, M2, G, आज सबका बटा, 2, M2, M3, अब जिसे देखा जाए, माइनस कमन कर दिया जाए, और यहां M1, M3, A1 है, M1, M2, A1 है, तो यहां पर यह चला जाए, इन्टू होगर तो दो दूनी चार हो गया, 4, M2, M3, 4, M2, M3, A1 हो गया, इधर से A1 क्यों को नाड़ा है, M1, M3, A1, M1, M2, A1, पलस हो गया, M1, M3, A1, जोर, M1, M2, A1, M1, that's equal to, अब इधर क्या क्या बच गया जी, इधर बच गया, 4, M2, M3, G, यह तो चला गया है, यह भी चला गया है, माइनस कमन कर दिजिए, M1, G तो दोनों में है, M1, G बाहर कर दिजिए, यह बच गया M2, और इधर बच गया M3, इतना हो गया, इसमें सब में, A1 है, कमन है, तो A1 को बाहर निकालेंगे, यहां कितना बच गया जी, तो 4, M2, M3 बच गया, अब देखा जाए, इसमें M1 है, इसमें भी M1 है, तो प्लस M1 बाहर कर दो, यह बच गया M2 प्लस M3, ठीक है, इधर बच गया 4, M2, M3 G, माइनस M1 G, M2 प्लस M3, ठीक है, तो A1 is equal to कितना हो जाएगा, 4, M2, M3 G, माइनस M1 G, M2 प्लस M3, बच यहां हो गया, 4, M2, M3 प्लस M1, M2 प्लस M3, this is the answer of this question, we have find the acceleration of A1, by putting this value M1, M2 and M3, we get the value of A1 and after getting the value of A1, we will find the value of A2, A3 respectively, so this is the answer.